Hello everyone, welcome to our channel join MNS Academy. आज की वीडियो में हम Topic-2 करने वाले हैं लूसेंट बुक का। फर्स्ट हमने पहले ही कर चुका है, अगर आपने वो नहीं देखा तो देख लेना। इसमें हम करने वाले हैं First in India female। तो बेसिकली सुपरलेटिव्स कर रहे हैं हम, और हम वही करेंगे जो बुक में दिया हुआ है। ओके, तो स्टार्ट करते हैं। उससे पहले अगर आपके पास बुक है तो आप बुक खोल के बैठ जाओ मेरे साथ, बिकॉज जैसे आपने पहला सेशन अगर अटेंड किया होगा तो आपको पता होगा मैं जस्ट बुक से नहीं पढ़ाती, आपको साथ में एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन भी देते चलती हूँ जो बुक में नहीं मिलती आपको। तो आप अपनी बुक खोल के बैठो, पेंसिल लेके बैठो, जो मैं आपको बता रही हूँ वो साथ में लिख लेना। अगर आपके पास बुक नहीं है तो आई वुड सजेस्ट यू कि प्लीज़ अपनी कॉपी लेके बैठो, ताकि आप अपनी कॉपी में इसको नोट कर पाओ। एंड येस ऑफकोर्स मैं पीडीएफ प्रोवाइड कर दूँगी, बट मैं आपके लिए ही बोल रही हूँ, आपका ही इससे बेनिफिट होगा। अगर आप लिख के करोगे, आप दिन भर स्क्रीन पे देखोगे तो आपकी आंखें भी ख़राब हो सकती है। पता चला लास्ट में आपका टेस्ट निकल गया और मेडिकल में आप, क्योंकि दिन भर वीडियो देखोगे, पीडीएफ से पढ़ोगे, आंखों पे ही आपके इफेक्ट होगा। लास्ट में वो मेडिकल के टाइम पे आपका वो प्रॉब्लम हो सकता है उसकी वजह से। ठीक है, तो चलो हम स्टार्ट करते हैं। पहला है फर्स्ट वुमेन प्रेसिडेंट। पहली वुमेन प्रेसिडेंट जो थी इंडिया की वो थी श्रीमती प्रतिभा पाटिल। और ये इंडिया की कौन सी प्रेसिडेंट थी? ये ट्वेल्थ प्रेसिडेंट थी इंडिया की। इनका जो टेन्योर था वो था 2007 से लेके 2012 तक। ये जो एक्स्ट्रा चीज़ें बोल रही हूँ ये बुक में नहीं मिलेगी आपको, तो नोट करते जाओ, ठीक है। और ये कौन सी पार्टी की थी? ये थी इंडियन नेशनल कांग्रेस पार्टी की। ये प्रेसिडेंट बनने से पहले ये गवर्नर ऑफ राजस्थान भी रह चुकी हैं। ओके, नेक्स्ट है फर्स्ट वुमेन प्राइम मिनिस्टर। ये तो सबको ही पता होगा कौन है, श्रीमती इंदिरा गांधी। श्रीमती इंदिरा गांधी जो थी ये कौन थी? ये जवाहरलाल नेहरू की बेटी थी। नाम पे इनका गांधी आता है तो ये मत सोचना कि गांधी जी की बेटी थी ये। एंड जो इनका असैसिनेशन हुआ था वो हुआ था थर्टी फर्स्ट अक्टूबर को, और इनके जो बेटे हैं वो है राजीव गांधी। और जो राजीव गांधी थे वो भी आगे जाके प्राइम मिनिस्टर बनते हैं। अगला है फर्स्ट वुमेन गवर्नर। जो फर्स्ट वुमेन गवर्नर थी ये थी सरोजिनी नायडू। ये भी इंडियन नेशनल कांग्रेस की ही थी। सो ये भी आईएनसी इंडियन नेशनल कांग्रेस की एक मेंबर थी, ठीक है। प्लस ये पोएट भी थी, एक पोएट थी और एक, अ, इंडिपेंडेंट का जो हमारा चल रहा था उसमें इन्होंने काफ़ी अपना योगदान भी दिया था, काफ़ी पार्ट लिया था, ठीक है। नेक्स्ट है फर्स्ट वुमेन रूलर, ठीक है, ऑन दिल्ली थ्रोन। तो ये दिल्ली की फर्स्ट मतलब थी तो पूरी इंडिया की, पर दिल्ली पे ये थी, ठीक है। इनका नाम था रज़िया सुल्तान और ये फर्स्ट मुस्लिम रूलर भी थी। और ये किसकी बेटी थी? इल्तुतमिश की बेटी थी ये। Next is first women IPS officer. जो फर्स्ट वुमेन आईपीएस ऑफिसर थी वो थी किरण बेदी। ये पुलिस ऑफिसर, आईपीएस ऑफिसर तो थी ही, साथ में ये एक इंडियन पॉलिटिशियन भी थी, फॉर्मर टेनिस प्लेयर भी थी एंड, एंड एक सोशल एक्टिविस्ट भी हैं। ओके, नेक्स्ट है first women chief minister of state. ये कुछ खास इंपॉर्टेंट नहीं है, स्टेट्स वाले उतना आता नहीं है। ये है सुचेता कृपलानी। नेक्स्ट है फर्स्ट वुमेन यूनियन मिनिस्टर या फर्स्ट यूनियन हेल्थ मिनिस्टर। तो ये थी राजकुमारी अमृत कौर। इन्होंने भी इंडिपेंडेंस के टाइम पे काफ़ी काम किया है।
नेक्स्ट है first women president of INC. INC की फर्स्ट वुमेन प्रेसिडेंट कौन है? आईएनसी क्या है अभी मैंने ऊपर बताया आपको, इंडियन नेशनल कांग्रेस, तो वो थी एनी बेसेंट। सो एनी बेसेंट के बारे में आप सबने तो पक्का सुना होगा। ये लंदन बॉर्न में बॉर्न हुई थी, मतलब इंडिया की नहीं थी, लेकिन ये इंडिया के इंडिपेंडेंस के लिए उन्होंने काफ़ी काम किया था। ये सोशलिस्ट थी, एजुकेशन थी, वुमेन राइट्स के लिए उन्होंने काफ़ी काम किया है। स्कूल्स एंड यूनिवर्सिटी में भी काफ़ी सारा इन्होंने, और जैसे कि मैंने बोला काफ़ी सारे लोग तब जितने भी अगर आप पुराने देखोगे तो वो आईएनसी से ही जुड़े हुए हैं, क्योंकि उस टाइम एक वही जो पार्टी थी काफ़ी बड़े लेवल की एक पार्टी बोल सकते हैं जिसको। बाद में अगर आपने हिस्ट्री पढ़ी है थोड़ी सी तो आपको पता होगा आईएनसी में भी काफ़ी सारा डिवीजन हो गया था। सो वो सब जब कभी हिस्ट्री पढ़ेंगे तो मैं वो सब आपको करवाऊंगी, ठीक है। अभी नेक्स्ट है फर्स्ट वुमेन जज ऑफ सुप्रीम कोर्ट। सुप्रीम कोर्ट की फर्स्ट जज कौन थी female? वो थी मीरा साहिब फातिमा बीबी। सिर्फ इतना ही नाम आता है फातिमा बीबी, ठीक है। काफ़ी जगह जब आपने पढ़ा होगा तो यही लिखा हुआ आएगा। नेक्स्ट है first women to get Ashoka Chakra. Ashoka Chakra सबसे पहले किसको मिला था? तो ये थी नीरजा भनोत। इनके बारे में आपको पक्का ही पता होगा, इनके ऊपर मूवी तक आ चुकी है, नीरजा करके आपने मूवी देखी होगी जिसमें सोनम कपूर थी। इन्होंने फ़्लाइट में जो, अ, लोग हाईजैक हो गए थे, अराउंड 59 लोग थे आई गेस, उनको सबको सेव किया था। And she was just 22 at that time. Okay, so next, uh, next photo है, चलो आपके लिए क्वेश्चन है, ये पहला क्वेश्चन है आपका, ठीक है। ये है फर्स्ट वुमेन प्रेसिडेंट, इनका नाम आपको बताना है नीचे कमेंट करके। और ये कौन है? ये है नीरजा भनोत, ठीक है। और ये इनका अशोका चक्र। तो पहला क्वेश्चन हो गया, आगे चलते हैं। First Indian women ambassador at United Nations, तो ये है Vijay Lakshmi Pandit. This is not important guys, okay. First Indian women to swim across English Channel, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, पिछले बार ये क्वेश्चन भी आया था। वेट, ठीक है, आरती शाह या आरती गुप्ता, ठीक है, आरती गुप्ता लिखा हुआ दिखाता है, कहीं कहीं पे आरती शाह दिखाता है, मे बी मैरिज के बाद इनका गुप्ता हो गया है। तो इन्होंने इंग्लिश चैनल को क्रॉस किया था। ये एक, अ, इंडियन बंगाली थी एंड 1959 में इन्होंने ये जो इंग्लिश चैनल है उसको क्रॉस किया था और 1960 में इनको अवार्ड भी मिला था। Next is first Indian women to get Nobel Prize. पहली इंडियन वुमेन जिनको नोबेल प्राइज़ मिला था तो वो थी मदर टेरेसा, वो भी 1979 में। तो आपको पता होगा इनके बारे में तो। प्लस ये भी याद रखना 2020 में इनके ऊपर क्वेश्चन भी आया था कि मदर टेरेसा यूनिवर्सिटी कहाँ है, ठीक है। अगला है first Indian women to climb Mount Everest. पहली इंडियन वुमेन जिन्होंने माउंट एवरेस्ट क्लाइंब किया था वो थी बचेंद्री पाल। नेक्स्ट है first Indian women to become Miss World, तो ये है मिस रीता फ्रेया। अगला है first Indian women to climb Mount Everest twice, दो बार चढ़ी है माउंट एवरेस्ट को, तो ये है संतोष यादव। अगला है पहली इंडियन वुमेन जो मिस यूनिवर्स बनी है, तो ये है सुष्मिता सेन। अगला है first Indian women to get Bharat Ratna, तो ये अगेन है इंदिरा गांधी। इंदिरा गांधी के बारे में मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बता दिया था।
अगला first Indian women to get Jnanpith award. So ये है आशा पूर्णा देवी। ये क्वेश्चन मैंने कभी नहीं देखा, इसको मिस भी कर सकते हो। जो मैं रॉन्ग ऐसे कट कट कर रही हूँ ना, उसको याद नहीं भी करोगे तो भी चलेगा। इसमें से देखो क्या इंपॉर्टेंट है, ये तो पक्का इंपॉर्टेंट है, इसको कर लेना, क्योंकि पिछले बार काफ़ी सारे स्विमर्स के ऊपर आया, तीन सेट में आया था, एक में आरती शाह के ऊपर आया था, एक में बूला चौधरी के ऊपर आया था, एक में किसी और स्विमर के ऊपर ही आया था। तो इस बार मान लो आपसे पूछ लेगा कि माउंट एवरेस्ट पे पहली बार कौन चढ़ा है, दो बार कौन चढ़ा है, ऐसे करके कुछ भी पूछ सकते हैं ना। नेक्स्ट है first Indian women to win W T A title. W T A क्या होता है? So W T A is World Tennis Association, और इसका टाइटल सबसे पहले इंडियन वुमेन जिसको मिला था वो थी सानिया मिर्ज़ा। ये कौन है? ये है आरती शाह, और इन्होंने क्या किया था वो आप मुझे कमेंट करके बताओगे। गूगल ने इनको एक ट्रिब्यूट, जैसे गूगल डूगल आपने देखा होगा जब सर्च करते हैं तो ऊपर एक छोटा सा एनिमेशन दिखाते हैं, ठीक है, तो गूगल ने इनको ट्रिब्यूट भी दिया था इस ईयर, प्रीवियस ईयर मतलब ट्वेंटी ट्वेंटी में। नेक्स्ट अभी हमने यहाँ तक कर लिया सानिया मिर्ज़ा तक। First Indian women pilot of Indian Airlines. अभी आपको ये याद रखना है कि फर्स्ट वुमेन पायलट ऐसे करके कुछ नहीं है, आगे का भी ध्यान रखना है, ठीक है। इंडियन एयरलाइंस की है, एयरक्राफ्ट की है, फाइटर पायलट कौन सा, ठीक है, पायलट नहीं सिर्फ। तो यहाँ पे बोला है first women pilot of Indian Airlines. Airlines की जो है वो है दुर्बा बनर्जी, ठीक है, दुर्बा बनर्जी, दुर्गा नहीं दुर्बा बनर्जी। किसी टेस्ट में मैंने ऐसा देखा था, नाम के ही ऑप्शन ऐसे दे दिए थे, यहाँ पे दुर्बा है, दुर्गा कर दिया था और उसमें कंफ्यूजिंग हो जाएगा। नेक्स्ट है first Indian women to fly an aircraft, पहली इंडियन वुमेन जिसने कोई एयरक्राफ्ट उड़ाया था। तो ये है सरला ठकराल, ठीक है। सरला ठकराल जो थी वो थी ओनली ट्वेंटी वन ईयर्स की जब उनको, उन्होंने अपना लाइसेंस ले लिया था और पहली बार उन्होंने एयरक्राफ्ट उड़ाया था। और वो कब था, वो कौन से ईयर में हुआ था, नाइनटीन थर्टी में, ठीक है, नाइनटीन थर्टी में इन्होंने ये किया था। नेक्स्ट है first Indian women to win a gold in Asian Games. Asian Games में गोल्ड मिला था, वो कौन सी फर्स्ट वुमेन थी इंडिया की, तो यह है कमलजीत संधू। नेक्स्ट है India first Indian women president of I N C. देखो ये क्वेश्चन मैंने mock test में भी डाला था, अगर आपको याद होगा तो काफ़ी लोग कंफ्यूज हो गए थे। अभी इसके पीछे जो हमने किया यहाँ पे था कि एनी बेसेंट वाला, सो ये रहा ना वो क्वेश्चन, इधर बोला है first women president of I N C, ठीक है, लेकिन आगे जो अभी हम पढ़ रहे हैं यहाँ पे क्या बोला गया है, फर्स्ट इंडियन वुमेन, तो वो इंडियन नहीं थी, मैंने बताया वो लंदन में बॉर्न हुई थी, ये इंडियन थी, ये थी सरोजनी नायडू। नेक्स्ट है first Indian women to book to win Booker Prize, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इनकी बुक्स के ऊपर भी हमेशा क्वेश्चन आ ही जाता है। ये है अरुंधति रॉय, तो ये हैं अरुंधति रॉय, फोटो भी लगाई है इनकी।
नेक्स्ट है first women musician to get Bharat Ratna. So ये है एम एस सुब्बालक्ष्मी, इनको भारत रत्न मिला हुआ है। नेक्स्ट है first Indian women to go into space, ये सबको पता होगा, ये तो हमारी बुक में भी था, इनके ऊपर स्टोरी, कल्पना चावला। नेक्स्ट है first female speaker of Lok Sabha, तो ये है मीरा कुमार। सो जो ये मीरा कुमार है ये भी आईएनसी की ही एक मेंबर थी, ठीक है, और जो फिफ्टींथ लोकसभा था उसकी ये स्पीकर रह चुकी हैं। इनका जो टर्म था टेन्योर, मतलब कब से कब तक क्या था, वो था 2009 से लेके 2014 तक। ओके, 2009 टू 14। नेक्स्ट है first female secretary general of India, तो ये हैं स्नेहलता श्रीवास्तव। इनके ऊपर मैंने कभी क्वेश्चन नहीं देखा, इसको आप रूल आउट कर दो। नेक्स्ट है first female deputy chairperson of Rajya Sabha, तो ये है वॉयलेट अल्वा, ये भी मैंने कभी नहीं देखा। नेक्स्ट है first female member of parliament, सबसे पहले जब पार्लियामेंट बना तो उधर सबसे पहले कोई फीमेल मेंबर आई थी, वो कौन थी, वो थी राधा बाई सुब्बारायन। नेक्स्ट है first female chairperson of UPSC, UPSC की फर्स्ट फीमेल चेयरपर्सन है वो है रोज मिलन मैथ्यू। मैं बताती हूँ यहाँ से आपको कुछ भी याद नहीं करना, मैं बस करवा रही हूँ, बाद में आप ये ना बोलो कि मैंने ये टॉपिक मिस कर दिया, तो मैं इसलिए जो इस है पूरा करवा देती हूँ, लेकिन फालतू की चीज़ें याद करने के लिए मैं नहीं बोलूँगी। आपको पूरा याद करना है तो आप कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि इसमें अराउंड फिफ्टी नेम्स दिए हुए हैं तो उतना याद करना पॉसिबल नहीं है और उतना एग्जाम में आएगा भी नहीं। ये कौन है आप मुझे कमेंट करके बता सकते हो इनका नाम। नेक्स्ट है first female chairperson of legislative assembly, तो यह है संतोष देवी, ये भी है हरियाणा की। ये भी कुछ खास इंपॉर्टेंट क्वेश्चन नहीं है। ये इंपॉर्टेंट है first female chief justice of any high court. High court की चीफ जस्टिस ऐसे भी आता रहता है और ये फीमेल है और फर्स्ट है तो ये आएगा, ये है लीला सेठ, ठीक है, और ये थी हिमाचल प्रदेश की। नेक्स्ट है फर्स्ट फीमेल सेशन जज, तो ये है अन्ना चंडी। नेक्स्ट है first female Indian ambassador to UN, UN United Nations के लिए पहली फीमेल एम्बेसडर जो थी वो थी विजया लक्ष्मी पंडित। नेक्स्ट है first female Indian to get Jnanpith award. Jnanpith award जो पहली फीमेल को मिला है वो है आशा पूर्णा देवी। नेक्स्ट है first female to get Arjuna award. Arjuna award किसके लिए मिलता है? स्पोर्ट्स के लिए मिलता है, आपको ये याद रखना है। ज्ञानपीठ अवार्ड किसके लिए मिलता है? लिटरेचर के लिए मिलता है, ठीक है। तो ये है एनी लुमसेन और उनको हॉकी के लिए मिला था कब? 1961 में। नेक्स्ट है first female Indian to get medal in Olympics, ये इंपॉर्टेंट है।
कर्णम महेश्वरी, ठीक है, कर्णम मल्लेश्वरी इनका नाम है और इनके ऊपर क्वेश्चन आया हुआ है, इसलिए इम्पॉर्टेंट है। नेक्स्ट है first female to get Arjun and R G Khel Ratna award. को अर्जुना अवार्ड और खेल रत्न अवार्ड दोनों ही मिला है। ये है कंजू रानी। कंजू रानी कौन सा स्पोर्ट्स खेलती हैं? जो इनका स्पोर्ट्स है वो है वेट लिफ्टिंग। कर्णम महेश्वरी का भी वेट लिफ्टिंग है, इनको भी खेल रत्न अवार्ड मिला है, ठीक है, इन दोनों को ही खेल रत्न अवार्ड मिल चुका है। नेक्स्ट है फर्स्ट फीमेल मेयर, तो इनका नाम है तारा चिरैन और ये है चेन्नई की। ये है लीला सेठ, ठीक है, ये पहली कौन थी? Chief justice of high court. Next है फर्स्ट फीमेल ग्रेजुएट। पहली बार किसी फीमेल ने जब ग्रेजुएशन किया था, आज आपको ये भी पता होगा अभी भी पढ़ना कितनी सारी लड़कियों के लिए ड्रीम होता है, ठीक है, तो ये कितने पुरानी बात है, देखो 1878 की, तो कितनी बड़ी बात होगी उनके लिए। कदमबिनी गांगुली एंड चंद्रमुखी बासु, ठीक है, ये बंगाल के थे ये दोनों। नेक्स्ट है फर्स्ट फीमेल ग्रेजुएट ऑनर्स, ये है Kamini Roy. First female physician, ये थी आनंदीबाई गोपाल राव जोशी। नेक्स्ट है फर्स्ट फीमेल सर्जन, ये doctor Prema Mukherjee. First female driver in Indian railways, Indian railway में पहली फीमेल ड्राइवर थी, ये थी Surekha Shankar Yadav. First female fighter pilot of IAF, IAF क्या है? Indian air force. Indian air force का मोटो क्या है आप मुझे नीचे कमेंट करके बताना, क्योंकि ये एग्जाम में आया था और मैं ये आपको पढ़ा चुकी हूँ, ठीक है। आईएएफ का मोटो क्या है? अभी मैंने बताया ना कि पायलट अलग-अलग टाइप के आते हैं, फाइटर फिर एयरक्राफ्ट, तो ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, वैसे इसको स्टार भी मार्क कर लो। यह है भावना कंत, ठीक है, ये थी first fighter pilot of Indian air force. Next है first female pilot to fly solo in Indian air force, इन्होंने सोलो फ्लाई किया था, ये है हरिता कौर देओल। नेक्स्ट है first female lieutenant general, first female lieutenant general कौन है? पुनीता अरोरा। और ये जो पुनीता अरोरा है ना, इनके बारे में एक फैक्ट बताती हूँ। जो ए एफ एम सी है ना, इन आर्म फोर्स मेडिकल कॉलेज, इनकी एजुकेशन वहीं से हुई थी, ठीक है। इनको सेना मेडल और सर्वश्रेष्ठ सेना मेडल भी मिला हुआ है। प्लस ये पहली ऐसी फीमेल भी थी जिनको प्रमोट किया गया था 3 स्टार रैंक के लिए। Okay, next is first female air marshal. जो फर्स्ट फीमेल एयर मार्शल थी वो है पद्मा बंदोपाध्याय। ये इंपॉर्टेंट है, आप पुनीता अरोरा, इसको याद कर लेना। नेक्स्ट है first female chairperson of Indian Airlines. Indian Airlines की फर्स्ट फीमेल चेयरपर्सन है वो है सुषमा चावला। नेक्स्ट है first Indian female to win Oscar award, यह है भानु अथैया।
इंपॉर्टेंट है ये भी। तो ये हैं भानु अथैया, इनको ऑस्कर प्राइज़ मिला था। नेक्स्ट है first Indian female to ski to the South Pole. ये कुछ खास इंपॉर्टेंट नहीं है, इसको आप स्किप कर सकते हो। First female sea channel of five continent, ये है भूला चौधरी। जैसे मैंने बोला ना, अभी बताया था आरती शाह वाला, तब मैंने भूला चौधरी के बारे में भी आपको बोला था, तो इनके ऊपर भी क्वेश्चन आया है, तो ये इंपॉर्टेंट है। First female to walk across Gobi desert, so ये थी सचेता कदे थानकर। नेक्स्ट है first Indian secretary general of Rajya Sabha, यह है V S Ramadevi. First female actress nominated for Rajya Sabha. अभी आपने देखा होगा ना, जो एक्टर एंड एक्ट्रेस हैं वो लोग भी राज्यसभा, लोकसभा इन सब में आते हैं। तो जो सबसे पहले थी वो थी नरगिस, ये बहुत ही पुरानी एक्ट्रेस हैं, इनको नॉमिनेट किया गया था राज्यसभा में आने के लिए। नेक्स्ट है first female to reach Antarctica, पहली फीमेल जो अंटार्कटिका गई थी वो है Meher Moos. First female recipient of Sahitya Akademi award, Sahitya Akademi award की पहली रेसिपेंट कौन थी? अमृता प्रीतम। नेक्स्ट है first female participant of Olympic Games, तो ये है मैरी लीला राव, इसको भी मत याद करना, ये भी मत याद करना। First female chairperson of Rashtriya Mahila Aayog, ये है ज्ञानती पंतनायक। जिसको मैं मना कर रही हूँ उसको अपनी बुक में ही ऐसे क्रॉस कर लो कि इसको याद करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है, क्योंकि इसके बहुत ही कम चांसेस है या ना के बराबर चांसेस है एग्जाम में आने के। नेक्स्ट है first female news reader of Doordarshan. Doordarshan पे न्यूज़ रीड किया जाता है, कोई भी न्यूज़ चैनल पे जो न्यूज़ रीड किया जाता है, तो ये इन्होंने दूरदर्शन पे किया था, ये थी Pratima Puri. Okay, so another question for you, ये कौन है? ये है भूला चौधरी। भूला चौधरी कौन थी, आप मुझे ये कमेंट करके बताएंगे। सो ये हो गया आपका क्वेश्चन थर्ड, ठीक है। जैसे आपने फर्स्ट सेशन में कितने सारे बच्चों ने मुझे आंसर्स लिख के दिए थे, मुझे वैसे ही इस सेशन में भी आंसर चाहिए। और अभी तो मैं काफ़ी इजी पूछ रही हूँ यार, फ़ोटो दिखा के मैं उनका नाम भी बता दे रही हूँ, बस आपको ये बताना है कि उन्होंने क्या किया था, जो कि मैंने आपको पहले ही पढ़ा चुका है इसी सेशन में। अगला है first female Olympic silver medalist in badminton. Badminton में इनको सिल्वर मेडल मिला था ओलंपिक में, ये है पीवी सिंधु। नेक्स्ट है first female Olympic medalist in badminton, ये है Saina Nehwal. First female medalist in wrestling at Olympic, ये है साक्षी मलिक। स्पोर्ट्स के ऊपर जितने भी नेम हैं या जितने भी क्वेश्चंस हैं उनको आपको अच्छे से करना है कि स्पोर्ट्स पे क्वेश्चन मस्ट आता है, ठीक है, इसमें सोचना नहीं है कि याद करूँ या नहीं करूँ। Then next है first female to get bronze medal in boxing at Olympic. Olympic में पहली फीमेल जिनको ब्रोंज मेडल मिला था वो है मैरी कॉम, इनको मिला था 2012 में लंदन ओलंपिक्स में।
Next is first female foreign secretary. First female foreign secretary जो है वो है चोलिका आयर। और ये भी याद रखना, मैरी कॉम को सिर्फ ब्रॉन्ज मेडल ही नहीं मिला, इनको कितने सारे मेडल मिले हैं, मतलब मैं यहाँ पे लिखवा भी नहीं सकती हूँ। इनको खेल रत्न मिला है, पद्मश्री मिला है, पद्म विभूषण मिला है, पद्म भूषण मिला है, बहुत सारे अवार्ड्स मिल रखे हैं इनको। तो आपको ये तो पक्का ही याद रखना है इनके बारे में, और इनको जो भी रिसेंट अवार्ड मिलते रहता है वो भी याद रखना है। नेक्स्ट है, ये भी स्पोर्ट्स का है, first female to hit double ton in cricket. Double ton मतलब क्या, 200 रन, ठीक है। तो ये कौन थी, मिताली राज, यानी इन्होंने रिसेंटली ही किया है।
रुक जा।
Next is first female to qualify for Olympic gymnastic. Olympic में जो जिम्नास्टिक का होता है उसमें क्वालिफाई करने के लिए जो फर्स्ट फीमेल हुई थी वो थी दीपा कर्माकर। सो दीपा कर्माकर जो है ये 2014 में इनको अपना पहला ओलंपिक का मेडल मिला था, which is a bronze medal. Okay, plus ये अभी केबीसी में भी आई थी, आपने अगर देखा होगा शो तो आपको पता होगा। एंड इनको काफ़ी सारे अवार्ड्स मिल रखे हैं, जैसे कि राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड, फिर पद्म भूषण अवार्ड, अर्जुना अवार्ड, इस तरीके से इनको काफ़ी सारे अवार्ड भी मिले हुए हैं। द नेक्स्ट है first female Indian member of International Olympic Committee. International Olympic Committee की फर्स्ट इंडियन female मेंबर कौन है? ये है नीता अंबानी। नीता अंबानी कौन है आप सबको पता होगा। नीता अंबानी मुकेश अंबानी जी की वाइफ हैं। ये काफ़ी ज़्यादा सोशल वर्क करती हैं, जिसकी वजह से ये न्यूज़ में रहती हैं। प्लस जो रिलायंस इंडस्ट्री है उसकी ये चेयरपर्सन भी है। इनका एक स्कूल भी है अपना, धीरूभाई इंटरनेशनल स्कूल करके, ठीक है, तो उसकी भी ये चेयरपर्सन है। नेक्स्ट है first female Indian cricketer to get hundred wickets. So ये है देना एडुलजी, ठीक है। Next is first female gold medalist in Asiad, ये विनेश फोगाट। सो ये विनेश फोगाट कौन सा स्पोर्ट्स में है? ये है रेसलिंग में। और इन्हीं की फैमिली के ऊपर एक मूवी भी बनी हुई थी दंगल, आपने अगर देखा होगा तो उसमें इनका और इनका कज़न जो है बबीता फोगाट, उन सब के बारे में था। नेक्स्ट है first female to get Norman Borlaug award. जो ये नॉर्मन बोरलैग अवार्ड है ये किस फील्ड में मिलता है? सो ये एग्रीकल्चर के फील्ड में मिलता है। ये मिला है डॉक्टर अमृता पटेल को। ये जो नॉर्मन बोरलॉग है ना, ये एक ह्यूमन है, मतलब एक इंसान थे, तो इनको भी काफ़ी सारे अवार्ड्स मिल चुके हैं, ठीक है। और फिर जब इनकी डेथ हुई तो इन्हीं के नाम पे एक अवार्ड बना दिया गया। नेक्स्ट है first female to reach Olympic in track and field event finals. So ये थी पीटी उषा, ठीक है। आप अगर पीटी उषा की लाइफ स्टोरी या कुछ ऐसा देखोगे ना तो आपको देख के बहुत इंस्पिरेशन मिलेगी उनसे, कितना उन्होंने हार्ड वर्क किया है एंड इतनी छोटी सी एज में उन्होंने ओलंपिक क्वालिफाई किया था, बहुत बड़ी बात थी। सो ये आपका last question, this is question number four. इसमें आपको ये बताना है, ये मैरी कॉम है, आप सबको पता होगा। मैरी कॉम को अभी रीसेंट, सबसे रीसेंट अवार्ड कौन सा मिला है, ठीक है। चार क्वेश्चन हो गए, दिस इज़ फोर्थ वन, मैं फिर से आपको बता देती हूँ।
This question is third one. ये आपका सेकंड क्वेश्चन है, मैंने पूछा था ये किसकी फ़ोटो है, ये आपको बतानी है, एंड ये मैंने फर्स्ट पूछा था आपसे। सो दैट्स इट। इस टॉपिक में बुक में इतना ही दिया था, मैंने कवर करवा दिया। मुझे जो जो इंपॉर्टेंट लगा मैंने वो आपको मार्क भी करवा दिया है। आई होप आपको ये सेशन अच्छा लगा हो। तो अगर अच्छा लगा तो प्लीज़ इसको जल्दी से लाइक कर दो, इसको शेयर कर देना, ताकि जिन बच्चों के पास बुक नहीं है किसी भी रीज़न की वजह से वो भी इससे पढ़ सकें। एंड अगर आप चैनल पे न्यू हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब भी कर लेना। थैंक्स फॉर वॉचिंग गाइस। इसका थर्ड सेशन बहुत जल्दी आने वाला है। So stay tuned and all the very best.